आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
If A equal to 2 3 4 8 10, B equal to 3 4 5 10 12 and C equal to 4 5 6 12 14, find A union B intersection A union C and A intersection B union A intersection C. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, first A equal to given है, B equal to given है and C equal to given है। A union B find करेंगे हम। A union B में वो सारे एलिमेंट आएंगे जो A में बिलोंग करते हो एंड B में बिलोंग करते हो। तो यहाँ पर A में 2 है, 3, B और A में दोनों में 3 कॉमन है तो यहाँ पर हम 3 को एक बार ही लिखेंगे एंड 4 कॉमन है तो 4 को भी एक बार लिखेंगे। नाउ 5 8 10 एंड 12। अब फाइंड करेंगे हम A union C। A union C equal to आएगा हमारे पास एलिमेंट्स ऑफ A and C। तो यहाँ पर एलिमेंट्स ऑफ A क्या आएंगे, 2 3 4 एंड यहाँ पर C में 4 बिलोंग कर रहा है तो 4 को हम 1 टाइम्स लिखेंगे। 5 6 8 10 12 एंड 14। नाउ यहाँ पर ये दोनों हमारे पास यूनियन आ गए हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर इनका इंटरसेक्शन फाइंड करना है। तो यहाँ से इंटरसेक्शन क्या आएगा, A union B intersection A union C equal to क्या होगा, इंटरसेक्शन का वर्क होता है कॉमन एलिमेंट इन बोथ। तो यहाँ पर कॉमन एलिमेंट क्या होगा, 2 3 4 5। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, 2 3 4 5 एंड यहाँ पर 8 कॉमन होगा, 10 12। तो यहाँ पर आएगा 8 10 12। यहाँ पर हमारा ये फर्स्ट आंसर हो जाएगा। Now A intersection B find करेंगे। A intersection B means common element of A and B। तो A and B में कॉमन एलिमेंट क्या है हमारे पास, 3 4 एंड 10। नाउ यहाँ से अब सेकंड फाइंड करना है हमें A intersection C। A intersection C यहाँ से क्या आएगा, A and C के एलिमेंट्स में से कॉमन एलिमेंट हमारे पास आएंगे 4 and only four यहाँ पर कॉमन एलिमेंट है बोथ में। तो यहाँ से सेकंड हमें क्वेश्चन में फाइंड करना है A intersection B union A intersection C equal to क्या हो जाएगा? यूनियन का मतलब होता है एलिमेंट ऑफ़ बोथ एंड जो कॉमन एलिमेंट होंगे उन्हें एक बार लिखना है। तो यहाँ से हमारे पास ये क्या आ जाएगा? थ्री फोर एंड टेन तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा जो हमें फाइंड करना था।
Class 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।